हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Police Constable भर्ती 2020-21 CSBC central selection board of constable ने आज अपने Official website पर फिर से एक नोटिस जारी किया है। नोटिस सभी लोगों को देखना चाहिए और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर आप सर्च भी कर लीजिएगा, कहीं आपका उसमें तो नाम नहीं है ना। हम विस्तार से आपको जानकारी देंगे कि आखिर नोटिस क्यों जारी किया गया है। जिनका एग्जाम 14 मार्च और 21 मार्च को होने वाला है, वो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा शुरू से लेकर अंत तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं, इसके लिए अपने Official website पर आ जाना है central selection board of constable पर, और बिहार पुलिस वाला जो टैब है इसमें आ जाइएगा। ठीक, इसमें देखिएगा तो आज के डेट में ही, आज ही की डेट में दोनों नोटिस जारी किया गया है। ये अभी आपको शाम को ये नोटिस ये वाला जारी किया गया है उन्नीस दो दो हज़ार इक्कीस। ये किस बारे में है तो ये रिजल्ट है जो बिहार स्वाभिमान पुलिस बटालियन के जो महिला एससी कैटेगरी के अभ्यर्थी के लिए फॉर्म डालने के लिए आया था, जिसका रिटन एग्जाम हो चुका था अक्टूबर में ही, और जिनका पीईटी मीन्स के फिजिकल फरवरी में ही हुआ था 2021 में, उनका रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। अब आप कहिएगा बड़ा जल्दी रिजल्ट घोषित कर दिया गया है, इसमें कुछ लिमिटेड सीट ही थी और इसमें लिमिटेड लड़कियां थी, तो इनका रिजल्ट देना अनिवार्य था और इनका रिजल्ट दे दिया गया है। अब आपका एक और सवाल आएगा कि और भी जितने भर्ती है उनका रिजल्ट कब आएगा, तो मैं अलग से वीडियो बनाकर जानकारी दूंगा कि उनका भी रिजल्ट एक बात ध्यान में रखिएगा बहुत जल्द ही आने वाला है। सभी लोगों का कॉपी चेक हो चुका है, ये बात दिमाग में आप लगा लीजिएगा। पहले भी मैंने जानकारी दिया था कि जैसे ही सेकेंड वीक ऑफ फरवरी पार होगा रिजल्ट देने शुरू कर देगा CSBC. अब यहाँ पर हम बात करते हैं आज के नोटिस। आज का नोटिस बहुत महत्वपूर्ण है और ये क्यों महत्वपूर्ण है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक, सबसे पहले इस पर आपको क्लिक कर डाउनलोड कर लेना होगा। चलिए मैं आपको डाउनलोड कर लेता हूँ क्लिक कर कर ये नोटिस। देखिए इसे pdf में खोलिएगा, डाउनलोड कर कर मैं डाउनलोड कर लिया हूँ। यहाँ पर देखिएगा ये जीरो पाँच दो हज़ार बीस नोटिफिकेशन के अंतर्गत है और list of invalid application with reason of rejection, rejection हुआ है, फिर से Rejection list ये आया है और उसका रीजन भी दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर है, ठीक, रजिस्ट्रेशन नंबर में अपना सर्च कर लेना होगा आपको कि कहीं आपका तो नाम नहीं है ना, और किस लिए ये किया गया है। तो यहाँ पर देखिए candidate took application fee back, application fee back करने का ये यहाँ पर देख सकते हैं और ये सब सभी दिया हुआ है, नेम दिया हुआ है। यहाँ पर अपना जरूर ये सर्च कर लेना है, फीमेल मेल दोनों कैटेगरी के लड़कियां लड़के दोनों हैं। ठीक, तो ये आप देखिए अच्छा खासा लड़के इसमें भी लड़कियां मिलाकर है, टोटल मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ठीक, नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिएगा तो ऐसे तीन सौ उनतीस है, तीन सौ उनतीस अभ्यर्थी को ऐसा किया गया है। ठीक, तो ये लोग का ये फॉर्म आपको रिजेक्ट कर दिया गया है और इससे पहले भी फॉर्म रिजेक्शन का आपको लिस्ट आया था, तो अपना जरूर इसमें सर्च कर लीजिएगा। दो तीन बात और भी ध्यान में रखिएगा कि अगर आप रिजेक्शन कर फिर से फॉर्म भरे होंगे और वो सही है तो आप देख लीजिएगा 25 तारीख को आपका Admit Card आ जाएगा, 25 February को, उसमें डालकर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देख लीजिएगा। तो अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर और आप अपना डीओबी डालकर देखिएगा तो आपका दिखा देगा। Admit Card अगर जारी कर दिया गया है तो आपको एग्जाम देने अपना चला जाना है। ठीक, तो 25 February इंतजार कीजिएगा, उस दिन सेंटर लिस्ट और Admit Card जारी किया जा रहा है। कोई भी अगर जानकारी आपको लेना होगा तो central selection board of constable से ही ले सकते हैं, सभी नोटिस यहीं पर जारी किया जाता है। लड़के का बार बार पूछते हैं कि सर कहाँ से हम लोग देखें, तो यहीं से आप देख सकते हैं, यहीं भर्ती कराता है। आगे देखिए, अगर आप मेरा अभी तक बुक नहीं लिए हैं अग्रवाल एग्जाम कार्ड का तो जल्दी से ले लीजिए। इसमें बीस प्रैक्टिस सेट के साथ चार सॉल्व पेपर आपको मिलेगा और नए पटन पर सभी आधारित प्रश्न होंगे। यहाँ पर पूरा डिटेल्स दिया हुआ है।
काफ़ी लोगों ने ले लिया है, अभी नहीं लिए हैं तो ले लीजिएगा। नीचे मैं लिंक दे देता हूं और मोबाइल नंबर भी प्रोवाइड करा देता हूं। अगर आपके क्षेत्र में नहीं मिल रहा है बुक तो वहां पर फोन कर कर जानकारी दे सकते हैं और वो आपको उस क्षेत्र में बुक पहुंचाया जा सकता है। तो ये बुक जरूर लीजिएगा, न्यू सिलेबस पर आधारित है जो आपकी एग्जाम होने वाला है, ठीक, जो एक चौदह मार्च और इक्कीस मार्च को होने वाला है। और ये टेस्ट के बारे में भी मैं आपको जानकारी दे दूं, हजारों स्टूडेंट इस टेस्ट को लगा रहे हैं और टेस्ट ज्वाइन भी कर चुके हैं। आप भी जल्दी से टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए, अभी भी आपके पास अच्छा खासा समय है। ये भी सिलेबस के अकॉर्डिंग सेट है, पैंतीस full mock test मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में मिल रहा है और सभी प्रश्न सिलेबस पर आधारित है। घर बैठे आप टेस्ट लगा सकते हैं अपने मोबाइल में ही और अपने लैपटॉप दोनों पर आप टेस्ट लगा सकते हैं, ठीक। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट होता है तो विद इन पाँच मिनट के पूछिएगा तो वहां पर जवाब भी दिया जा सकता है, ठीक। मैं इसका भी मोबाइल नंबर आपको उपलब्ध करा देता हूं, व्हाट्सएप कर कर जानकारी ले सकते हैं या आप जल्दी से इसमें इनरोल कर लीजिए। हजारों स्टूडेंट इनरोल कर चुके हैं, तभी आपको पता चलेगा जब हजारों स्टूडेंट के बीच में आप टेस्ट लगाइएगा। तो ये भी टेस्ट कर सकते हैं। चलिए मैं बता देता हूँ ये कैसे आप इनरोल कर सकते हैं।
अगर आप Bihar Police Constable 2020 का फॉर्म भरे हैं, जिसका एग्ज़ाम 14 मार्च 2021 तथा 21 मार्च 2021 को कंडक्ट कराया जाएगा बिहार के अलग अलग परीक्षा केंद्रों पर, तो आप full mock test लगा सकते हैं। 35 full mock test मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में आप लगा सकते हैं, जिसका सभी क्वेश्चन जो होगा वो सिलेबस पर आधारित होगा। और इसमें आपको क्या क्या विशेषता मिलने वाला है, तो सबसे पहले हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको प्रश्न होगा, ठीक। साथ में स्कोर के साथ आपका रैंक भी दिखाई देगा। आप अपना स्कोर के साथ रैंक देख सकते हैं कि कितने लोगों में आपका कितना रैंक है, और काफ़ी लड़के टेस्ट लगा भी रहे हैं तो आपको भी लगाना चाहिए, ठीक। फिर इसके बाद सभी प्रश्न का विश्लेषण होगा, एक एक प्रश्न पर पॉइंट वाइज विश्लेषण दिया हुआ है, जो कि उस पॉइंट भी आपको इंपॉर्टेंट होगा, वहाँ से भी क्वेश्चन आपके बन जाते हैं एग्जाम में, ठीक। आगे चलते हैं, फिर यहाँ पर सभी डाउट का जवाब तुरंत दिया जाएगा। अगर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट है तो उसी समय विद इन पाँच मिनट के अंदर आपको जवाब दे दिया जाएगा, अगर उस क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है तो। साथ में ये भी ध्यान में रखिएगा कि घर बैठे इसकी तैयारी आप Bihar Police Constable के कर सकते हैं। तो तीस full mock test में जरूर ज्वाइन कीजिएगा, मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में है। इसमें कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना होगा कि अपने प्ले स्टोर से एग्जाम्स टुडे ऐप्स जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर लोगो देख लीजिए, एग्जाम्स टुडे चौदह एम बी का ऐप्स है और आसानी से मिल जाएगा, ठीक। और यहाँ पर क्या करने का पड़ेगा, डाउनलोड कर कर आपको बिहार एग्जाम्स वाला जो सेक्शन है इसमें आना पड़ेगा। और इस सेक्शन में आइएगा तो ये नीचे देखिए, ये जो टेस्ट चल रहा है यहाँ पर Bihar Police Constable, ठीक, 2020 के लिए टेस्ट स्टार्ट हो चुका है और बिहार दरोगा 2020 का भी टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। Bihar Police Constable का आपको 35 full mock test मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में आप लगाइएगा, जिसमें 100 क्वेश्चन होगा और टाइमिंग के अकॉर्डिंग आपको सेट किया होगा, ठीक। टाइम भी उस पर दिखाएगा आपको, तो परीक्षा हॉल वाला आपको अनुभव होगा। वैसे ही बिहार दरोगा में भी काफ़ी स्टूडेंट इनरोल है, ये भी अगर तैयारी आप कर रहे हैं तो इसमें भी इनरोल कर सकते हैं और इसकी भी तैयारी आप कर सकते हैं। तीस full mock test मात्र सौ रुपया में, ठीक। तो इसमें ज़रूर इनरोल कीजिएगा। और अगर डेली क्यूज़ लगाना चाहते हैं तो यहाँ से डेली क्यूज़ भी लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए बिहार एग्जाम्स वाला में है, फ्री में क्यूज़ लगा सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत होता है डाउनलोड करने में या कोई भी परेशानी होती है तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिलेगा, वहाँ पर मैसेज कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कोई भी अगर परेशानी होती है तो, ठीक। तो अगर Bihar Police Constable या बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से ज़रूर आपको इनरोल करना चाहिए। और सबके साथ में अगर टेस्ट लगाइएगा तो आपको अनुभव भी होगा कि कितना टफ कंपटीशन है, क्योंकि इतने ज़्यादा लोग इतने कम सीटों पर हैं, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।